पूरे हिंदू समाथ से पूरे हिंदुस्तान से भारती जंता पार्टी के नेताओं को हाथ जोड़ कर माफी मांगनी चाहिए और इस फिल्म के डालाग आप पढ़ेंगे तो आपको शर्म आएगी ये फिल्म का डालाग है सुन्ये कपड़ा तेरे बाप का तेल तेरे बाप का जलेगी भी तेरे बाप की तेरी बुआ का बगीचा है क्या जो हवा खाने चला आया जो हमारी बहनों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे हिंदु धर्म को बदनाम करने का काम इस फिल्म के माध्यम से कर रहा है बहुत ही दुख और पीड़ा के साथ आज मैं ये प्रेस कॉंसेंस कर रहा हूँ कि भारती जनता पार्टी अपनी घटिया राजनीती के लिए मर्यादा पुरुषुत्तम भग्वान श्री राम का भग्वान बजरंग बली का माता सीता का खुले आम पूरे देश में अपमान करवा रहे हैं और इस अपमान के भागीदार अगर कोई है तो भारती जनता पार्टी के नेता हैं मर्यादा पुरुषुत्तम भग्वान श्री राम माता सीता भग्वान बजरंग बली जिसका नाम लेते ही हर हिंदू का सर जुक जाता है जिसका नाम लेते ही आदरभाव से हर हिंदू का सर नत्मस्तक हो जाता है ऐसे भगवान श्री राम का माता सीता का भगवान बजरंग बली का अपमान एक फिल्म बनवाकर भारती जनता पार्टी के लोगों ने किया और फिर से एक बार साबित किया बीजेपी वालों ने कि दरसल भारती जनता पार्टी लुच्चों लफंगों और सडक छाप लोगों की पार्टी है और ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ ये आप देखिए इन लोगों के आशिरवाद से एक फिल्म बनी है आदी पुरुस ये किसके आशिरवाद से बनी है ये बनी है योगी आदित नाज जी के आशिरवाद से ये बनी है सिवराज सिंग जी के आशिरवाद से एक नाज सिंदे जी के आशिरवाद से देवेंदर फ खटर जी के आशिरवाद से हेमंत विश्व सर्मा जी के आशिरवाद से पुशकर सिंग धामी जी के आशिरवाद से नरुत्तम मिश्रा जी के आशिरवाद से इतने सारे भारती जनता पार्टी के मुख्यमंत्री और तमाम इसके नेताओं ने भगवान श्री राम का मर्यादा प्रशुत्तम भगवान स्री राम का अपमान इस फिल्म के माध्यम से करवाया है पूरे हिंदू समाथ से पूरे हिंदुस्तान से भारती जनता पार्टी के नेताओं को हाथ जोड कर माफी मांगनी चाहिए और इस फिल्म के डालाग आप पढ़ेंगे तो आपको शर्म आएगी ये फिल्म का डालाग है सुन्ये कपड़ा तेरे बाप का तेल तेरे बाप का जलेगी भी तेरे बाप की तेरी बुआ का बगीचा है क्या जो हवा खाने चला आया जो हमारी बहनों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे आप अपने काल के लिए कालीम बिछा रहे हैं मेरे एक सपोले ने तुम्हारे सेसनाग को लंबा कर दिया अभी तो पूरा पिटारा भरा पड़ा है ये डालाग है मर्यादा कुशत्तम भगवान सीराम के नाम पर बनी फिल्म का ये डालाग है ये डालाग है ऐसी फिल्म को इतने सारे बीजेपी के मुक्हय मंत्री मानने ता दे रहे हैं ऐसे हिंदू धर्म के अफ्मान को देवी देवताओं के अफ्मान को भारती जनता पार्टी के लोग मोहर लगा के सीना तान के माननता दे रहे पूरे देश से जेपी नडडा जी को नरेंदर मोदी जी को और भाजपा के इन तमाम नेताओं को माफी मांगनी चाहिए हिंदू धर्म की भावना को आहत करने का काम किया और फिर से एक बार सावित किया है बीजेपी ने कि दरसल वो लचे लफंगों की पार्टी है और धर्म में भी लुचचई और लफंगई की भासा का इस्तिमाल कर जाए हिंदू धर्म को बदनाम करने का काम इस फिल्म के माध्यम से कर रहा है एक सीन इस फिल्म में दिखाई गई करें वो सीन कलपना के आधार पर है तुम कलपना के आधार पर देवी देवताओं के बारे में कुछ भी दिखा सकते हो तुम कलपना के आधार पर भगमान श्री राम के बारे में माता सीता के बारे में कुछ भी दिखा सकते हो तो तुम कल्पना के आधार पे हमारे पवित्र रामायन को रामचरित मानस को भी बदल सकते हो कल्पना के आधार पे इस फिल्म में एक सीन दिखाया गया कल्पना के आधार पे कि माता सीता को छूरी लगा दी गई है अब आप बताईए इसको कोई हिंदू बरदास्त कर सकता है मैं तो बीजेपी के समर्थकों से भी कहना चाहता हूँ हाँ जोड़कर जागिये और पहचानिये कैसे लोगों के पीछे आप लोग चलते हैं ये लोग ना राम के हैं ना आम के हैं ना किसी काम के हैं ये हिंदू धर्म को मानने वाले लोग नहीं है ये हिंदू धर्म का विनास करने वाले लोग है और इतने नाम मैंने पढ़े इनके सब के आशिरवाद से फिल्म बनी है इतने मुख्य मंत्री ये कर रहे हैं आप हिंदु धर्म के साथ, ये कर रहे हैं आप प्रभु स्री राम के साथ, ये कर रहे हैं आप माता सीता के बारे में आप कल्पना अधारित सीन दिखाएंगे फिल्म के अंदर, हिम्मत के सिरुए आपकी, कल्पना अधारित सीन दिखाने की, कोई छूरी लगा और ये डालाग आप पढ़िये सड़क्षाप डालाग आपने रखा इसमें तो इसलिए इस फिल्म को लेकर जो काम बीजेपी के लोगों ने किया है वो हिंदु धर्म का घोर अपमान है मर्यादा प्रशुत्तम भगमान स्री राम का अपमान है भगमान बजरंग बली का अपमान है और साथी साथ ये पूरे पूरे हिंदु समाज और हिंदु धर्म का अपमान है इसके लिए प्रहान मंत्री नरेंदर मोदी को जेपी नड़ा जी को और इन तमाम नेताओं को देश की जनता से माफी मागनी चाहिए